दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे आप कैसे मतलब अपने Android Device में सर्वर क्रिएट कर सकते हो, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले आपको ओपन करना है टर्मक्स, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी इस application PKG update and PKG upgrade, ये कमांड आपको रन करना है जो आपको स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों फिर ये कमांड रन करने के बाद आपको फिर दोस्तों दूसरा कमांड रन करना है जो दोस्तों node.js को आपको इंस्टॉल करना है। तो पीकेजी इंस्टॉल node.js जो कमांड आपको स्क्रीन के ऊपर देखने को मिलेगा, ये कमांड आपको रन करना है। और दोस्तों ये मतलब यार node.js की मदद से हम लोग क्रिएट करेंगे सर्वर, वो भी Android Device में। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, हमें एक डायरेक्टरी क्रिएट करनी होगी M K D I R honey मतलब नाम की मैं डायरेक्टरी क्रिएट कर रहा हूँ। ये कमांड आपको रन करना है और हनी की जगह आप कुछ भी नाम दे सकते हो। दोस्तों एल एस क्लिक करना, फिर आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। फिर सी डी हम लोग करेंगे उस डायरेक्टरी का नाम जो भी आपने क्रिएट किया होगा, तो सी डी हनी क्या वो डायरेक्टरी मैंने क्रिएट किया। फिर टच node.js मतलब node.js नाम की एक फाइल उसके अंदर क्रिएट की, वो मतलब यार लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के सिंटैक्स है जो आपको स्क्रीन में देखने को मिल जाएगी। तो आपको स्टेप बाय स्टेप वैसे करना है। टच के बाद जो भी नाम था वो आप अपने मर्जी से दे सकते हो, लेकिन डॉट जे एस जरूर लगाना क्योंकि दोस्तों वो मतलब जावास्क्रिप्ट की फाइल है। तो ये दोस्तों मैंने क्रिएट किया। अब दोस्तों हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे, जो आपका कोई भी एक कोड एडिटर जो आप यूज़ करते हो, मिली मैं यूज़ करता हूँ एक कोड एडिटर, तो आप भी ये प्रीफर कर सकते हो और इसमें ज़्यादा मतलब फैसिलिटीज़ मिलती है। तो इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर लेना। दोस्तों फिर टॉप में आपको देखने को मिल जाएगा थ्री डॉट्स नेविगेशन बटन, उसके आपको क्लिक करना है और वहाँ से फिर आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको टर्मक्स पे जाना है, नीचे स्क्रॉल करना है, टर्मक्स आपको देखने को मिल जाएगा। स्टेप बाय स्टेप आपको स्क्रीन पर प्रोसेस दिखेगी और वहाँ पे फिर दोस्तों टर्मक्स में जाने के बाद जो भी डायरेक्टरी आपने क्रिएट की जो उसका नाम शो करेगा उसको आपको सिलेक्ट करना है और अलाउ करना है। और यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, ऐड बात करना है और मैंने फाइल के नाम दूसरा दे दिया हनी टू। तो इस फाइल को मैं ओपन करता हूँ और दोस्तों इस फाइल को ओपन करने के बाद मिलिए आपको यहाँ पे आपको लिखना है अपना कोड, जो भी आपने डायरेक्टली क्रिएट की फाइल उस फाइल के अंदर आके आपको यहाँ पे कोड लिखना है। तो दोस्तों अब मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ कॉन्स्ट एच टी टी पी एक मतलब वेरिएबल है और इस वेरिएबल के अंदर मैंने मतलब यार रिक्वायर एच टी टी पी क्या जो भी कोड आपको स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा। तो यही कोड आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। और दोस्तों इसका कोड मैं साइड में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे फिर दोस्तों मैं क्या करता हूँ, कॉन्स्ट सर्वर नाम का एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ और इक्वल्स टू मैं करता हूँ एच टी टी पी डॉट मतलब एच टी टी पी एक ऑब्जेक्ट है, मतलब यार ऑब्जेक्ट एसेस करता है, उसके अंदर एक ऑब्जेक्ट है एच टी टी पी के अंदर जो है क्रिएट सर्वर नाम को। तो दोस्तों इसके अंदर हमें एक कॉल बैक फंक्शन मतलब यार यूज़ करना होता है, तो वो फंक्शन हमने यहाँ पे यूज़ किया और उसके अंदर दो पैरामीटर्स पास करने होते हैं, एक आर ई क्यू मतलब रिक्वेस्ट और एक रेस मतलब रिस्पॉन्स के लिए। फिर दोस्तों ब्रैकेट देना, करली ब्रैकेट, और फिर दोस्तों जो अपने मतलब क्रिएट सर्वर के सामने जो हमने ब्रैकेट यूज़ किया था नॉर्मल उसे क्लोज करना है। और दोस्तों फिर यहाँ पे आपको लिखना है सर्वर डॉट लिसन, मतलब हमारा जो सर्वर है वो कौन से पोर्ट पे लिसन करेगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे थ्री थाउजेंड सेलेक्ट किया, आप कुछ भी लिख सकते हो। और उसके बाद एक कॉल बैक फंक्शन कॉमा देकर जो आपके स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा। और कॉन्सोल लॉग में आपको मतलब यार उस सर्वर का जो भी आपको मतलब यार शो करना है अपने टर्मिनल में कि कौन सा पोर्ट ओपन हो रहा है, तो आप शो कर सकते हो। बस ये मतलब यार आप समझ सकते हो कि ये मतलब दिखाने के लिए सर्वर में, तो ये कॉल बैक फंक्शन मैंने यूज़ किया सर्वर डॉट लिसन के अंदर, जो हमें बताएगा कि कौन से पोर्ट पे सर्वर चल रहा है। और दोस्तों यहाँ पे क्या है, रेस डॉट एन के अंदर मैंने कुछ दिया है हेलो वर्ल्ड ऐसे लिख के हेलो, वो भी मतलब यार एक सिंटैक्स है रेस डॉट एंड और ब्रैकेट उसके अंदर आ, मतलब यार डबल कोटेशन के अंदर कोई भी आप स्ट्रिंग प्रोवाइड कर सकते हो। और एस एच टी एम एल का जो कंटेंट है उसके लिए कुछ दूसरा सिंटैक्स होता है, वो कभी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो अब मैं क्या करता हूँ, नोड और वही टर्मिनल ओपन करके उसी डायरेक्टरी में नोड और जो डायरेक्टरी का नाम मैंने प्रोवाइड किया था वो मैंने डायरेक्टरी नहीं फाइल का नाम जो मैंने प्रोवाइड किया था उसे मैंने मतलब यार नोड और स्पेस देके node.js मतलब वो जो फाइल के नाम थी उसे रन किया। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड पे जाने के बाद मतलब मेनली हमारा हेलो यहाँ पे शो हो रहा है। तो मेनली हमने यहाँ पे एक इजीली सर्वर क्रिएट कर लिया node.js की मदद से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।